अतिप्रियों ये सुमस्य के नाम से मैं आपको नमस्कार करता हूँ आज एसाया नभी 41.15 वचन में प्रबु एक भात को कहता है देखियेगा देख मैंने तुझे चूरी वाले दावने का एक नया और चोका यंत्र टहराया है 1975 में प्रबु ने मुझे जब सेवकाई में बुलाया था चन्ने में खमरे में जब मैं प्रातना क्या था प्रबु ने मुझे को दर्शन देखे इस वचन को प्रतिक्या के रूप में मुझे दिया था इसाया 41 अधिया आठ सले के 16 वचन में मैं प्रतिक्या के रूप में दे रहा हूँ मैं उसको चलाओंगा देखिए उसी में ये वचन है इसको पढ़ने समय मुझे सुरुवात में मतलब नहीं समझा लेकिन सेवकाई में आने के बाद इसी जहां में उन दिनों में इस जंगल में आके जब मैं प्रातना किया करता था अकेले प्रभु के साथ रहता था यहां प्रभु ने मुझे बनाया क्योंकि माल में भूसा निकालने के लिए एक केत में से जब धान कटनी हो जाता उस वक्त उसको सब को इकटा करके एक जगा में लाके उसमें से बूसा निकालते हैं ऐसे करने से ही उसमें से धान निकलता है आज कल के जवाना में बहुत सारे यंत्र भी आ गया है वो क्या करता है धान को वो एक जगा में इकटा करते हैं उसी समान आत्मावों को फरक्तने के लिए तुम्हें एक यंतर में बनाने चूरी के दान्त का एक यंतर बना के मही तुम्हें एक नहया एक अच्चे यंतर का रूप में बनाऊंगा करके प्रभु ने कहा। वैसा ही प्रभु ने मुझे बनाया, सुरुवात में मुझे पता नहीं चरा लेकिन प्रभु ने मुझे बनाया, जरूर प्रभु ने मुझे बुलाया लेकिन उसके बाद में, उस सेवकाई में निंदा अपमान जबाएगा, पर में शिर्क वेदी के पास आएक बहुत समय ब प्रबू आज बना रहे हैं। आप कहेंगे आप तो सेवक हैं, आप के लिए जरूरत है। कर राज में आत्माओं को जीतने के लिए सोंपता हूँ प्रबू। पढ़ने की जहां में, बिस्नस करने की जहां में, जहां मैं रहता हूँ, समाज में वो सारे जगा में। आत्माओं को जीतने के लिए तु मुझे प्यार से बनाता है, दन्यवा देता हूँ। एक नए एक अच्चे यंत्र के रुप में मुझे बनाईए आज मैं इसे वकाय के लिए आरपन करता हूँ प्रभु ये शुकर नाम से प्रात्ना मांगता हूँ आमेन आमेन